नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu consultant, और हर बार अपनी क्लास में लाता हूं। आज फिर मेरी क्लास स्टार्ट हो गई है और इसमें बता आपको बताने वाला हूं मैं उस कोण के बारे में जिसको समझते हैं सबसे ज़्यादा बेकार, सबसे ज़्यादा निकृष्ट, किसी काम का नहीं, एक ऐसा कोण। जी हाँ, दक्षिण पूर्व South east आग्नेय कोण। और कहते हैं कि सिर्फ इसमें किचन बन सकती है और कुछ नहीं हो सकता। कितना कुछ हो सकता है इस कोण में, आपको ये बताने वाला हूँ आज, क्योंकि इससे रिलेटेड मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आई हैं कि सर सब कुछ हमने घर में बना दिया, बस वो जो कोना था हमारा वहाँ पे कुछ बना नहीं पाए हम, बताइए क्या क्या बन सकता है। जी हाँ, अगर आप नया घर बना रहे हैं या आपके पास बना बनाया पुराना घर है, पहले से रेनोवेशन करने वाले हैं, तो ये वीडियो खास आप ही के लिए बना रहा हूँ मैं, और आपके बहुत काम आएगा, आपके बहुत सारी समस्याओं का समाधान दूंगा, क्योंकि आखिर घर बनाना भी तो है ना, उसको जगह तो खाली नहीं छोड़नी आपने। अगर जाना चाहते हैं तो चलिए इस वीडियो पर आखिर तक आपसे शेयर करता हूं मैं आग्नेय कोण South east के बारे में।
देश विदेश में Dr Anand Bhardwaj एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified vastu consultant. Vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। Dr Anand Bhardwaj यानी वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj और आज के वीडियो में लेने वाला हूं एक बहुत ख़ास टॉपिक जिससे आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन फील होगी, आपको बहुत शांति मिलेगी जानकर कि एक ऐसा कोण जिसको हम सबसे ज़्यादा उपेक्षित मानते हैं, सबसे ज़्यादा बेकार मानते हैं, किसी काम का नहीं मानते, वहाँ पर कितनी कितनी अच्छी चीज़ें बन सकती हैं। जी हाँ, आप देख रहे हैं, आज हम बात कर रहे हैं South east आग्नेय कोण के बारे में। साथियों, South east क्या होता है? साउथ के मिडल से ईस्ट के मिडल तक पूरी की पूरी जो दिशा होती है वो होती है पूरी की पूरी South east. अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर कोई भवन आपके पास है, बनाना चाहते हैं भवन, या आपके पास में बना बनाया है, तो कोई भी भवन अगर हम ये मान लेते हैं कि ऊपर जो है उत्तर दिशा है, इधर हमारे पास पूर्व दिशा बन जाती है, ईस्ट हो जाता है, this is north, और ये बन जाता है साउथ यानी दक्षिण, और इधर बनता है पश्चिम। तो हमारे पास जो आग्नेय कोण है साथियों, बहुत ज़्यादा जगह है हमारे पास में, और एक ऐसी जगह है जिसको कि हम कभी भी खाली नहीं छोड़ सकते। आग्नेय कोण देखिए, पूरब से लेकर के दक्षिण तक ये पूरा का पूरा जो है आग्नेय कोण होता है। इस आग्नेय कोण में आपने तो ये सुना है कि केवल और केवल किचन बन सकती है, यही सुना है आपने तो बस। लेकिन आपको मालूम है कि इस आग्नेय कोण में इस किचन के अलावा और क्या-क्या बन सकता है, वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, आपसे शेयर करने वाला हूँ। किचन तो आपको पता ही है। अब आप नोट करिए इसमें क्या-क्या बन सकता है। देखिए इसमें जो सबसे अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, नंबर वन किचन तो बनेगी, आपको पता ही है। इसके अलावा यहाँ पर बन सकता है हमारा गेस्ट रूम। ग्रीन कलर का मतलब बिल्कुल ठीक है, किचन तो बनती बनती है। गेस्ट रूम बन जाएगा, बहुत अच्छा बनेगा यहाँ पर, नंबर वन। यहाँ पर आपका बन सकता है होम थिएटर, आपका होम थिएटर बन सकता है जिसको हम टीवी रूम बोलते हैं। यहाँ पर आपका बन सकता है स्टोर, बहुत आराम से, बहुत आसानी से। यहाँ पर आपका बन सकता है बार, जो, जो होम बार होता है। मैं दिखाता हूँ अभी आपको। गेस्ट रूम बन सकता है, होम थिएटर बन सकता है, स्टोर बन सकता है। अगर आपके पास कोई इंडस्ट्री है तो यहाँ पर आपका बन सकता है बॉयलर, कोई भी बॉयलर यहाँ पर बन सकता है। फर्नेस लग सकती है यहाँ पर। फर्नेस अगर आप चाहते हैं, जिसको हम कहते हैं अग्नि के हिसाब से। इसके अलावा एक बात और बता दें हम, बहुत बार इंडस्ट्री में और बहुत बार घरों में समस्या आती है स्क्रैप रखने की, कबाड़ी को बेचने का सामान। स्क्रैप को भी रख सकते हैं आराम से आप south east में, जो बेकार चीज़ें होती हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो कि आप अपने आ, south east में यूज़ कर सकते हैं, रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल किचन तो मैंने आपको बताया था। देखिए किचन है आपके सामने, बहुत अच्छी किचन वास्तु के अनुसार बनी हुई है। आप देख रहे हैं इसमें ये गैस है, गैस तो बिल्कुल ठीक, पानी लेफ्ट में, नॉर्थ में पानी, ईस्ट में फायर। इसके अलावा ये किचन है, देखिए दिस इज किचन, यानी आपका रसोई घर, ठीक है, ये किचन आपकी। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर और भी बहुत कुछ आप रख सकते हैं, जैसे बार। आजकल घरों में बार बनाने का फैशन है साथियों, वास्तु तो अलाउ नहीं करता, वास्तु से तो नहीं होनी चाहिए, पर समय के साथ लोग चलते हैं तो बार को भी इसी जगह पर हम south east में बना सकते हैं और बड़े आराम से, कोई समस्या हमें नहीं है उसके लिए, क्योंकि शुक्र का स्थान होता है साथियों, वीनस का स्थान होता है, राग रंग मौज मस्ती का ये जगह होती है हमारे ज्योतिष के हिसाब से भी और प्लैनेट्स के हिसाब से भी, तो बड़े आराम से बन सकता है यहाँ पर आपका आ, बार, जो होम बार्स को बोलते हैं हम। टीवी रूम जिसको हम कहते हैं होम थिएटर, होम थिएटर बहुत अच्छा रह सकता बनेगा यहाँ पर। इसके अलावा देखिए होम थिएटर के अंदर क्या होगा कि मतलब आप बैठेंगे, लेकिन एक ध्यान कर लेना कि आपका जो टीवी होगा या आपका जो भी आपने जो है कोई ऐसे स्क्रीन बनाई है आपने, वो हमेशा या तो ईस्ट में होगी या फिर नॉर्थ में होगी। इसी तरह से आपने सेटल करना है। स्टोर बन जाएगा, फर्नेस बन जाएगी, वहाँ पर आपका जो है बॉयलर बन जाएगा।
और किचन तो बन ही सकती है, किचन स्टोर बन सकता है, ऑर्डिनरी स्टोर बन सकता है, वहाँ पर गेस्ट बेडरूम बन सकता है। साथियों कितनी चीज़ें बन सकती हैं South east में। आपका जो डिश एंटीना यूज़ करते हैं वो लगा सकते हैं South east में। और आजकल जो है छतों के ऊपर जैसे कि सोलर सिस्टम लगाते हैं, पैनल लगाते हैं, वो भी South east में बहुत अच्छा होता है। उसका स्लोप भी आमतौर पर साउथ में किया जाता है। तो South east को बेकार मत समझो, बहुत अच्छी जगह है। क्या नहीं बनाना यहाँ पर? मास्टर बेडरूम नहीं होना चाहिए, पूजा स्थान यहाँ पर नहीं होना चाहिए, बच्चों का स्टडी रूम नहीं होना चाहिए, और हो सके तो बच्चों का यहाँ पर बेडरूम भी ना हो तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि यहाँ पर बनते हैं बहुत ज़्यादा टॉक्सिन। क्योंकि जो सन है ट्रांजिट करता है, उसकी जो वेवलेंथ है यहाँ पे जाके धीरे धीरे कम होना शुरू कर देती है, और वेवलेंथ कम होती है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है। साइंस की बातें इतनी गहराई में नहीं जाएंगे। कुछ लॉजिक होता है, कुछ कारण होता है वास्तु के पीछे, कोई अंधविश्वास नहीं। हर बात को लॉजिक से समझें, साइंस से समझें। और Dr Anand Bhardwaj से अगर आप जुड़े हुए हैं तो आपके मन में एक एक चीज़ें ऐसे क्लियर होती चली जाएंगी जैसे पानी, क्रिस्टल क्लियर इसको बोलते हैं हम लोग, शीशे की तरह बिल्कुल साफ। अगला वीडियो बहुत अच्छे टॉपिक पर आने वाला है, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया था, भूल गए थे आप, तो आज ही कर लेना, क्योंकि एक एक करके पूरे घर के बारे में और उसके बाद में कमर्शियल वास्तु के बारे में, इंडस्ट्री के बारे में, ऑफिसेज के बारे में, शोरूम के बारे में, हर टॉपिक के ऊपर आपके साथ चलता रहूँगा आखिर तक। रेमेडीज़ भी शुरू हो गई हैं, आप देखना है हर बहुत सारी वीडियोज़ में मेरी रेमेडीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, सिंपल रेमेडीज़, उसमें आपको कोई खर्चा नहीं करना पड़ता। अच्छा वास्तु सीखिए ईमानदारी का, जिसके पीछे है कोई ना कोई लॉजिक। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूं मैं, तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.